तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कर दिए हैं 59 एप्लीकेशंस को बैन, इंक्लूडिंग टिकटॉक और बहुत ही बड़े-बड़े पॉपुलर चाइनीज एप्लीकेशन, और बहुत खुशी हो रही है। तो एक्चुअली इस वीडियो में जानेंगे रीज़न कि आखिर क्यों ब्लॉक किए गए हैं, क्या कर रहे थे वो, जो क्या कारण हो गया रीज़न कि एकदम से ब्लॉक कर दिए गए, अब तक क्यों नहीं। तो हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सात्विक और आप देख रहे हैं मुझे Technology and Tricks पे। तो चलो यार शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो गाइस, एक्चुअली में रीज़न क्या है, क्यों ब्लॉक किए गए एप्लीकेशन? आपके मन में भी आ रहा होगा कि अब तक क्यों नहीं किए, एकदम से क्यों किए गए। क्या ये कहीं जो इंडिया चाइना बॉर्डर पे हो रहा है वो इस वजह से तो नहीं? बिल्कुल नहीं, ये रीज़न नहीं है, बट थोड़ा सा फैक्टर हो सकता है, लिया जा सकता है, इसलिए से लोग सोच सकते हैं, बट ये नहीं है। सो गाइस, जो एप्लीकेशन बैन किए गए हैं वो सेक्शन 69 ए के तहत बैन किए गए हैं। इसमें क्या होता है कि किसी भी कंट्री को राइट होता है कि वो, अ, उन ऐप्स को बैन कर सकता है विद एक्यूरेट रीजंस के साथ देने के। तो, अ, जो रीज़न दिया है वो सिंपली यही दिया है कि ये एप्लीकेशन हमारे कल्चर्स को अफेक्ट कर रहे थे और, अ, हमारे यहाँ, अ, काफ़ी गलत इम्पैक्ट डाल रहे थे हमारे जो लोग हैं उनमें, तो इस वजह से ये बैन किए गए हैं। और एक और रीज़न था कि ये जो, अ, डेटा है वो लीक कर रहे हैं, तो ये सिक्योरिटी पर्पस के लिए नहीं सही है हमारी कंट्री में, इसीलिए हम इनको बैन कर रहे हैं। तो रीज़न जानने से पहले कुछ पॉपुलर ऐप देख लेते हैं कौन कौन से बैन हुए हैं। बाकी लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, अगर आपको फोटो चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अगर हम बात करें लिस्ट की, तो लिस्ट में सबसे ऊपर है टिकटॉक, उसके बाद आता है share it, Kwai, uc browser, Baidu maps. Baidu के जितने एप्लीकेशन है सारे बैन कर दिए गए हैं। Shein, Clash of Kings, D U battery saver, hello app, Likee app, YouCam makeup, M I community और C M browser, apps browser, Club factory और news talk, beauty plus, WeChat, UC news, Bigo live, self city, M I video call, E S file explorer. अगर आपको नहीं पता हो, मैंने पहले भी वीडियो बना रखा है लगभग एक साल पहले कि ई एस फाइल एक्स, ये कुछ पांच ऐप्स हैं जो आपने फ़ोन में हटा दें, उनमें E S file explorer include है, even C M master, C M cleaner, तो उसकी लिंक यहाँ पे है, देखो। और अगर अभी तक वो ऐप्स नहीं हटाए तो हटा देना बाद में, ठीक है। तो D U recorder, D U cleaner, D U browser, cam scanner, clean master, wonder camera, Q Q player, we we meet, Q Q international, Q Q security, Q Q launcher, U video, D U privacy और मोबाइल लीजेंड्स। ये थे कुछ पॉपुलर एप्लीकेशन, और कुछ इसमें ऐसे हैं शायद आप नहीं जानते हो, बट उनकी लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो ये एप्लीकेशन है जो बैन कर देंगे इंडिया से, और रीज़न साफ-साफ यही दिया गया है कि ये सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए नहीं सही है, ये डेटा वगैरह ब्रीच कर रहे हैं, हमारा जो यहाँ से है वो बाहर भेज रहे हैं, तो जो हमारे लिए सेफ नहीं है। आज के ज़माने में वेपन से बड़ा, वेपन से ज़्यादा पावरफुल आपका डेटा है, क्योंकि जो काम वेपन्स नहीं कर सकते ना वो डेटा कर सकता है। ये आपको शायद समझ लेना चाहिए। आपको लगता होगा मेरे डेटा से खाली क्या, जिससे आपका डेटा हो रहा है वैसे 100 करोड़ों लोग उस एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं, अगर वो सबका डेटा लीक कर रहे हैं, ले रहे हैं, तो वो बहुत पावरफुल हैं, उनके पास आपकी सारी इन्फॉर्मेशन है, वो आपके साथ कुछ भी कर सकते हैं। तो इनडायरेक्टली वो वेपन से ज़्यादा पावरफुल होते हैं। और यही रीज़न है कि इंडिया ने उसको बैन कर दिया इन एप्लीकेशन को, क्योंकि ये चाइनीज़ एप्लीकेशंस चाइना में डेटा भेज रहे हैं और जो कि हमें आगे हार्मफुल कर सकता है, क्योंकि आपको जैसा पता है चाइना बॉर्डर पे क्या चल रहा है, तो हो सकता हो वो उसके साथ साथ इन इस चीज़ का सपोर्ट भी ले सकते हैं। क्योंकि जो चाइनीज़ एप्लीकेशन है, आपने देखा होगा TikTok पे आ, मैं TikTok को हेट नहीं कर रहा हूँ, बस बता रहा हूँ क्या हो रहा है। TikTok पे एक एजेंडाज चल रहे हैं जिसमें आ, वो तालिबान टाइप के लोग नहीं होते ना, आ, आतंकवादी टाइप के, उनको आतंकवाद बनाया जाता है। वैसे ही इसमें उन TikTok ऐप के ज़रिए उन लोगों के यूथ के मन में एक ऐसा भरा जा रहा है कि ये नहीं, ये वो वो, तो वो बहुत बुरी चीज़ है यार। जैसे कि रेसिज्म जो TikTok बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहा है, आपने देखा होगा अगर आप उसको यूज़ कर रहे होंगे, आपको वीडियो भी सामने आएंगे, काफ़ी सारा वीडियो हैं जिसमें रेसिज्म प्रमोट हो रहा है कि कोई स्टार्टिंग में वो आएंगे ऐसे चंपू बन के, बाल वगैरह ऐसे करें, कपड़े फटे नीचे, और फिर उसने कुछ बोला तो उस सामने वाले ने कहा नहीं हम तुमसे नहीं बोलेंगे। उसके बाद फिर वो स्मार्ट बन के आया ऐसा ट्रांजिशन करके उसके सामने। तो इनडायरेक्टली आप कह रहे हैं कि अगर आप देखने में अच्छे नहीं लगते हैं, आपके बाल अच्छे नहीं हैं, बाल खड़े नहीं हैं, तो आपसे कोई बात नहीं करेगा। तो ये इनडायरेक्टली आप डिमोटिवेट कर रहे हो उस बंदे को जो अच्छा नहीं है, तो वो अपने लुक्स को अच्छा करेगा यार, सिर्फ उसके लिए और कुछ मोटिव ही नहीं रह जाएगा। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो TikTok पे प्रमोट हो रही हैं और ऐसे ही कई एप्लीकेशंस हैं, हेलो लाइकी। TikTok इतना ज़्यादा सुर्खियों में इसलिए आता है क्योंकि वो मोस्ट पॉपुलर है। ऐसा नहीं है कि ये सब लाइकी पे भी नहीं होता या हेलो एप्लीकेशन पे नहीं होता है, एक्चुअली में ये सारे एप्लीकेशंस में यही हो रहा है। चाइना इनको कंट्रोल करता है, भले ये किसी प्राइवेट डेवलपर के हैं चाइना में, बट चाइना में जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी गवर्नमेंट चाइना की कंट्रोल करती है, चाहे वो न्यूज़ न्यूज़ हो, चाहे कोई भी security हो, चाहे कुछ हो चाइना का, वो सारा कंट्रोल्ड रहता है चाइना गवर्नमेंट से, ठीक है। <coughs> तो इसीलिए वो आपका कुछ भी कर सकते हैं। तो as a people of India, एक सिटीज़न होने के नाते, भारतीय नागरिक होने के नाते आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि आप अपनी तरफ से योगदान क्या दे सकते हैं। आप लड़ने नहीं जा सकते हैं, मैं ये नहीं कहूँगा आप आ, कि कुछ भी करो आप, बट आप ये मत करो कि आप अपनी वजह से किसी सामने वाले को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ जाए। मान लीजिए आपका डेटा उनके पास है, वो आप वो कुछ भी कर सकते हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आपके लिए कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़ जाए। तो इसी वजह से इन सब एप्लीकेशन को राइट now uninstall कर दो जाके, लिस्ट नीचे है डिस्क्रिप्शन में, जाके कर देना अनइंस्टॉल, लिंक मिलेगी, जाओ सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल कर दो अगर यूज़ कर रहे हो।
क्योंकि ये बहुत खतरनाक है। अब तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी कह दिया है और ये आपको कंट्रोल कर सकते हैं यार, आपके माइंड के साथ खेल सकते हैं, ठीक है। रविशंकर प्रसाद जी जो कि हमारे information technology ministry of India हैं, उन्होंने भी साफ यही रीज़न दिया है for safety, security, defence, sovereignty and integrity of India and to protect data and privacy of people of India, government has banned 59 application. तो जब वो रीज़न यही दे रहे हैं कि डेटा लीकिंग की वजह से और इंडिया में जो इंडिया के जो कल्चर्स हैं उनको ये सब ये नष्ट करते जा रहे हैं, हार्म कर रहे हैं, इसी वजह से जो ये एप्लीकेशन है उनको हम बैन कर रहे हैं। तो आई थिंक कि आप सभी को सपोर्ट करना चाहिए गवर्नमेंट का। अगर गवर्नमेंट आगे आया है, उसने अनइंस्टॉल, उसने बैन किए हैं, तो आप सब राइट नाउ तुरंत अनइंस्टॉल कर दो जाके। और बस यही आपसे विनती है। तो बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, उम्मीद करता हूँ पसंद आया। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट में बताना वीडियो कैसा लगा और बताओ कि अनइंस्टॉल किया कि नहीं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर लो। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।